नमस्कार स्वागत है आपका आप देख रहे हैं भारत 24 खबरों की इस दुनिया में कुछ ऐसी खबरे भी होती हैं जो की लीक से हटके होती हैं ऐसी ही खबरों में आज हम बात करेंगे एक अनोखे मसाज के बारे में फरीर की ठकान को दूर कवने के लिए अब तक आपने कई तरह के मसाज लिये होंगे लेकिन जिस मसाज के बारे में हम आपको आज बताने जा रहे हैं उसके बारे में जानना तो दूर अब तक आपने फोचा भी नहीं होगा हम आपको आज उस इसपा के बारे में बताने जा रहे हैं जहां साप उसे लोगों का मफाज किया जाता है और लोग दूर दूर से इस इसनेक मफाज का आनन लेने आती है मिस्र के कैरो इसपा में लोग दूर दूर से स्नेक मफाज का आनन लेने आते हैं यहां का स्नेक मफाज काफी लोग प्रिये है इस स्नेक मफाज में दवजनों साप अजगर आपके बदन पर छोड़ दी जाते हैं फिर बदन पर रेंगते साप आपके सरीर को रिलक्स कराने का काम करते हैं आप सोच कर भी डव रहे होंगे कि कैसे साप को आपके उपर डाल दिया जाता है यहां मसाज करवाने वालों का कहना है कि सुरुवात में तो उन्हें डव लगता है लेकिन धीरे धीरे अधबुत आनंद और विलक्स की अनुभूती होती है इस इसपा के मालिक का कहना है कि सापो के इस मसाज में मान स्पेस व्यू और जोड़ों के दवद में आराम मिलता है सरीर में बलड सर्कुलेशन बहतर होता है और लोगों की ठाकान खत्म हो जाती है और उन्हें काफी विलक्स का अनुभा होता है इस पाके एक क्लाइंट की मताबिक जब सरीर के शापो बोड़ा जाता है तो फुरुवात में पहुट ड़ लगता है सरुवात में युवात में पहुत ए डर्स एक ख pont अन्हें मीश्म हो जड़ अनुभाग ड़ लेकि जड़ काफन लेकि अनुवात में इन्हें चेसरा। कि अच्छ करणे लेगो एक चुट में आपरा पर जान्चू है, अज्ट ने अच्छ कि अटा ज़गां। यह लिए लिए नच्छ का यद यह लिए। शेसर लेटनी जैसे जाख वे लेटनीध खुली हम मासाजिगा दिम रएकर और इसक्छ रेगां। जो चेड़ेड़ के में लिए केस्ट में उकश्री काया के एक लॉऑब आटेड़ा उंद अकेड़े, बना मज़ इना को पीलिवरे, चिलिवरे, चीडाराब बाइ़ गर। झाल झाल